हेलो एवरिवन वेलकम इन मैं चैनल इस प्रिती सर्मा फैशन डिजाइनर एंड ट्रेनर गाइस हम लोग फैशन फीगर बनाना सीख चुके हैं 12.58 फीगर 10.58 फीगर बनाना सीख चुके हैं बट आज के क्लास में मैं आपको सिखाने वाली हूं किट्स वियर कैसे हम इलस्ट्र पर जो उसके होते हैं पॉइंट्स होते हैं बट किट्स के लिए कोई मैजरमेंट नहीं होते हैं तो हम इनको इंचेस पे बनाएंगे और एक एक इंच ले करके हम बनाएंगे जैसे कि 4.58 फीगर पांच साल के बच्चों के लिए बनाना है तो हम 4.58 फीगर पे बनाएंगे इनका जो होगा वो हम इंस से लेंगे, एक एक इंस ले करके 4.5 ये हमने ले लिया है, 4.5 इंस ले लिया है हमने and इस पे हम illustration बनाएंगे, kids का figure बनाएंगे. बाकी के points सेम होगे, head सेम होगा and neckline हम 0.5 ही लेंगे and जो एक एक इंस का points है, उसका हम half ले करके बाकी figure को बनाएंगे, आप देखो मैं किस तरीकी से इसको बना रही हूँ, same वैसे ही आपको भी बनाना है and मेरी आपसे एक request है guys की, आप अगर हमारे चैनल पर new है और आपने देखने के लिए और इसके सारे steps को देखने के लिए हमारे app को download कर लीजिए, link description box में दिया हुआ है and मैं comment session में भी share कर दे रही हूँ, तो जा करके फटा फट डाउनलोड करके और सारे course को join कीजिए, तो guys यह हमने head बना लिया है, neckline से निकलते हुए proper solder ले करके और हम kids के लिए straight लेते जाएंगे and यहीं से हम थोड़ा सा shape में देते हुए figure को, यह जो one inch का midpoint लिया हमने, ठीक है दोनों का and अब यहां से हम हलका सा shape देते हुए, body का shape देते हुए and hip को निकालेंगे, यह इस तरीके से हमने draw कर लिया है, same ऐसे ही आपको भी बनाना है and अभी hip point का हम दोनों side का midpoint लेंगे and इसके से हम circle बना करके और leg निकालेंगे, इसी तरीके से हमें आपको बता दूं कि kids weird का जो यह illustration है, हम जो head figure बना रहे हैं, यह figure बनाने से होता क्या है तो guys, अगर हमें यह confusion होता है कि हम जो illustration बना रहे हैं, जो design बना रहे हैं, kids के लिए, वो उनके ओपर कैसा लगेगा, तो उसके लिए हमें यह figure बनाना होता है और उनके ओपर कैसा वो लगने वाला है, यह हमें proper cookies से पता चल जाता है आप देख रहे हो कि इसका hand भी मैंने उसी तरीके से निकाला है, small circle ला करके, जो waist का upper part है, वहाँ पे हम circle बना रहे हैं और फिर वहीं से hip level तक ला करके, और फिर वहाँ से brisht बना ले रहे हैं, hand का, kids के लिए तो इसकी measuring की point नहीं है, बट इसमें एक चीज़ ध्यान देना है, कि जो hand level है, या leg level है, वो कितने point से जा करके, कितने point पे मिल रहा है तो यह हो गया हमारा 4.5 fat figure for kids के लिए, basically मैंने 3 different size बनाया है, आप पे जाओगे, आपको सारे size मिल जाएंगे, सारे size के tutorial मिल जाएंगे, and hope की आपको समझ में आएगा, और आप हमारे साथ कुछ learn करेंगे So guys, don't forget like, share and subscribe, में रोते हैं नेक्स वीडियो में, तब तक के लिए, bye